चलिए बच्चों, स्वागत है आपका Easy Learning की एक नई वीडियो में। इस वीडियो में आज हम करने वाले हैं 10th क्लास के Social Science का sample paper. बच्चों, आप लोगों का परसों यानी थर्टी, सॉरी कल यानी थर्टीएथ ऑफ नवंबर को एग्जाम है, तो ये हमारा लास्ट sample paper होने वाला है। प्लीज़ ध्यान से देखिएगा, आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। बोर्ड में जाने से पहले आप एक बार अपना लास्ट sample paper कर पाओगे और उसके बाद बच्चों मेरे मेरी तरफ से सभी के लिए ऑल द बेस्ट। सब बच्चे अच्छे से पेपर करिएगा, नर्वस मत होइएगा। और अगर आपको किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है पेपर एग्जाम के दौरान, आपको अपनी ओ एम आर फिल करते पर या कोई भी इंस्ट्रक्शन समझ में नहीं आ रहा या चॉइस नहीं फिल कर पा रहे हो, बच्चों आपकी क्लास में जो भी इन्विजिलेटर सर या मैम होंगी आप उनकी हेल्प लीजिएगा, उनसे पूछिएगा, लेकिन ओ एम आर को गलत फिल मत कीजिएगा, ठीक है। अच्छे से पेपर दीजिएगा और मैं सभी से उम्मीद करूंगा कि आप सभी बहुत अच्छा कर कर आओगे, ठीक है बच्चों। चलो शुरू करते हैं हम अपने sample paper को बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है हु रूल्ड फ्रांस इन 1830। 1830 में फ्रांस ने किसने रूल करा जो 1848 में भाग गया, तो वो थे लुइस फिलिप, ठीक है। लुइस फिलिप क्योंकि बेरोजगारी बहुत कम हो गई थी, बढ़ गई थी सॉरी, रोजगार कम हो गया था और महंगाई बहुत बढ़ गई थी, जिसकी वजह से इन्हें भागना पड़ा, रिवॉल्ट हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते बच्चों, सेकंड क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि सॉफ्टवेयर कंपनी, यहाँ पे कंपनी होगी, सॉफ्टवेयर कंपनी किस चीज से जुड़ी हुई है, तो ये सेकंड टर्शियरी सेक्टर से जुड़ी हुई है, सॉरी। थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते बच्चों, थर्ड क्वेश्चन कह रहा है आ, इसमें हमें बताना है कि जो सोलर एनर्जी है गुजरात में वो किस तरीके का एग्जाम्पल है। वो बच्चों पोटेंशियल रिसोर्स का एग्जाम्पल है। अब पोटेंशियल रिसोर्स कौन से होते हैं? ऐसे रिसोर्सेज जिनके बारे में हमें पता है कि उन्हें कैसे प्रोड्यूस करना है, हमें उनके बारे में टेक्नोलॉजी भी पता है, लेकिन फिर भी हम उन्हें प्रॉपर यूटिलाइज नहीं कर रहे, फ्यूचर जनरेशन के लिए हमने उन्हें रख रखा है कि फ्यूचर जनरेशन उनका यूज करेगी, उन्हें पोटेंशियल रिसोर्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बेल्जियम में 59% पॉपुलेशन फ्लेमिश रीजन में रहती थी, डच बोलते थे, 40% वोलोनिया में रहते थे, फ्रेंच बोलते थे, 1% जर्मन बोल रहे थे। ये किस चीज को बता रहा है? ये बता रहा है कि यहाँ का जो एथनिक कंपोजिशन है वो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, तीन अलग अलग लिंग्विस्टिक लोग रह रहे हैं। तो ए गलत हो गया, बी कह रहा है कि फ्रेंच स्पीकिंग डोमिनेटेड थे, ये भी गलत हो गया। इसके बाद सी कह रहा है कि सुप्रीमेसी थी फ्रेंच स्पीकिंग की, ये भी गलत हो गया। डी एथनिक कंपोजिशन बहुत ही कॉम्प्लेक्स था। फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है कि ऐसा कौन सा रीजन था जिसकी वजह से जनरल असेंबली को डिसबैंड करना पड़ा। तो डिसबैंड करना पड़ा, इसका सबसे बड़ा रीजन ये था बच्चों, कि जो social base of the parliament was eroded because less support. हाँ, यहाँ पर जो पार्लियामेंट थी वो बेसिकली मिडिल क्लास की थी, इसीलिए वर्कर्स और आर्टिशियंस का उन्हें सपोर्ट नहीं मिल पाया, इसलिए जर्मन नेशनल असेंबली को डिसबैंड कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है कॉटन के रिगार्डिंग। तो कॉटन एक ऐसी क्रॉप है जो drier part of Deccan plateau में की जाती है, बिल्कुल सही। इसे हाई टेम्परेचर चाहिए होता है तो गलत स्टेटमेंट। राबी नहीं, ये खरीफ क्रॉप है, गलत स्टेटमेंट। यहाँ पर सनलाइट ज्यादा चाहिए होती है तो ये भी गलत है, ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा मनरेगा के बारे में पूछ रहा है कि Mahatma Gandhi national rural guarantee act, employment guarantee act, ये कितने दिन का गारंटी देता है एम्प्लॉयमेंट का, तो हंड्रेड डेज का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एट्थ क्वेश्चन, इनमें से कौन सा फॉलोइंग एक ऐसा स्टेप है फार्मर्स को प्रिवेंट करने का ताकि उन्हें मार्केट में अगर बैड क्रॉप होती है तो किसी भी तरीके से उन्हें लॉस ना हो, तो किसान क्रेडिट कार्ड इसीलिए इंट्रोड्यूस किया गया था केसीसी, ताकि किसानों को बिना किसी कोलेट्रल के शॉर्ट टर्म के लिए लोन आसानी से मिल सके कम से कम इंटरेस्ट पर। कह रहा है इनमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है कि बेल्जियम है, वहां पर स्पेनिश स्पीकिंग फ्रेंच स्पीकिंग बराबर थे सेंट्रल गवर्नमेंट में, स्पेनिश स्पेनिश का कोई लेना देना ही नहीं था, जर्मन और पॉलिश इनका भी कोई लेना देना नहीं था, फ्रेंच एंड डच का लेना देना था, सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आ, बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an essential prerequisite for the resources of the contribute to the development. बच्चों अगर हमें किसी भी देश के लिए अगर डेवलपमेंट के लिए रिसोर्सेज बढ़ाने हैं तो उसके लिए प्रिक्विसाइट क्या होगा, असेंशियल प्रिक्विसाइट क्या है कि वहां पर टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट और इंस्टीट्यूशनल चेंजेस होने जरूरी हैं, तो सी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एटीएम, एटीएम किस चीज का एग्जाम्पल है बच्चों? एटीएम हमें सर्विस प्रोवाइड करता है ताकि हम पैसे कहीं से भी निकाल सकते हैं, तो ये सर्विस प्रोवाइडर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ कह रहा है कि प्राइमरी डिफरेंस क्या है सेंट्रल और स्टेट के बीच में पावर्स को लेकर। ठीक है, आ, जो डिफरेंस है देखते हैं। ये कह रहा है स्टेट के पास कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है देश के लिए, गलत। कह रहा है स्टेट्स डिपेंडेंट होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट पर, उनके इंस्ट्रक्शन को रिवर्स ऑफ पॉइंट के लिए, बिल्कुल गलत। फिर कह रहा है नेक्स्ट ऑप्शन में कि जो सेंटर है वो टेक केयर करती है उन सब्जेक्ट्स का जो नेशनल इंपॉर्टेंस के हैं, और स्टेट टेक केयर करती है उन टॉपिक्स का जो कि day, day to day administration के, बिल्कुल सही बात। सेंट्रल गवर्नमेंट उन, उन सब्जेक्ट्स को टेक केयर करती है, उनके लॉ बनाती है जो पूरे देश के लिए जरूरी है, डिफेंस हो गया, मनी हो गया, है ना, जबकि state government day to day administration को कंट्रोल करती है। थर्टींथ क्वेश्चन है बच्चों हमारा कि इनमें से, सॉरी फिल इन the blanks है, resource planning is essential for the existence of all form of life. ये किस चीज को दिखा रहा है? सस्टेनेबल एक्सिस्टेंस को दिखा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इनमें से कौन सी खरीफ क्रॉप नॉर्दर्न पार्ट में आ, की तरह, नॉर्दर्न पार्ट में खरीफ है और साउदर्न पार्ट में रबी की तरह उगाई जाती है, तो सीसम, सीसम यानी तिल जो होते हैं बच्चों वो हमारे यहाँ पर तो खरीफ क्रॉप की तरह यूज होते हैं, सदर्न इंडिया में रबी क्रॉप की तरह से उगाए जाते हैं। ठीक है, इसके बाद देखते हैं इनमें से कौन सा टर्म फेडरलिज्म के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फेडरलिज्म का मतलब होता है सेंटर और स्टेट के बीच में पावर को बांटना।
डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। इनमें से कौन सा एट्रीब्यूट है जिसमें फीमेल एलिगरी लिबर्टी के रूप में दिखाई गई? लिबर्टी, आजादी। फ्रांस में बच्चों वो लोग जो स्लेव थे वो रेड कलर का कैप लगाते थे, इसलिए जब एलिगरी बनाई तो उसे रेड कैप पहनाया जो कि लिबर्टी की सिंबल था, तो she wore a red cap. ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट पर जाते हैं। अ, इनमें से क्या चीज डिजायरेबल है कि पावर शेयरिंग होनी चाहिए सोशल ग्रुप्स में ताकि माइनॉरिटी को पावर मिल सके, बिल्कुल डिजायरेबल है। माइनॉरिटी को कोई पावर नहीं मिलनी चाहिए, गलत बात। पावर है वो कुछ ही लोगों के हाथ में होनी चाहिए, ये भी गलत बात। नहीं कह रहा सिर्फ मेजोरिटी के हाथ में, ये गलत है। पावर है वो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में होनी चाहिए, ये भी गलत बात। एटीन्थ पे जाते हैं, कह रहा है फिशरी, फिशरी एक बायोटिक रिसोर्स है, तो रॉक्स एंड मिनरल्स कैसे हो गए? जब बायोटिक पूछ रहा है तो अबायोटिक होंगे, ठीक है, तो ये हो जाएँगे अबायोटिक। तो आंसर में आ जाते हैं ए या डी, सी में से कोई एक आंसर हो सकता है। सोलर एनर्जी पोटेंशियल है, क्यों? क्योंकि हम उतनी यूज नहीं कर रहे जितनी कर सकते हैं, फ्यूचर में करेंगे ज्यादा। हाइड्रोजन एनर्जी, बच्चों हाइड्रोजन एनर्जी ऐसी एनर्जी है जिसके बारे में पता तो है लेकिन टेक्नोलॉजी अवेलेबल नहीं है, इसीलिए ये स्टॉक है, तो आंसर हो जाएगा ए। स्टॉक उन रिसोर्सेज को बोलते हैं जिनके बारे में हमें नॉलेज तो है लेकिन उन्हें कैसे यूटिलाइज करना है ये हमें नहीं पता। ठीक है, नाइनटीन्थ क्वेश्चन पे जाते हैं। नाइनटीन्थ क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। कह रहा है कि एवरेज इनकम है किसी भी पर्सन की, उसे कैलकुलेट किया जाता है टोटल इनकम को टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड करके, तो सही है स्टेटमेंट। इनकम है वो ओनली इंडिकेटर है डेवलपमेंट का, यही स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि इसके अलावा सिक्योरिटी, फ्रीडम, इक्वालिटी, बहुत सारी चीजें हैं जो डेवलपमेंट को दिखाती हैं, या एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है इनमें से कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिसके पास अल्टीमेट पावर है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट करेगा? Supreme court. नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। Development of a country can not be determined by, कि किसी भी देश के जो डेवलपमेंट है वो इनमें से किस चीज से नहीं पता चल सकता। पर कैपिटा इनकम से पता चलता है, हेल्थ से पता चलता है, लिटरेसी लेवल से पता चलता है, क्लाइमेट से पता नहीं चलता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी टू कह रहा है कि यूनियन लिस्ट में कौन से सब्जेक्ट्स, मतलब वो सब्जेक्ट्स आते हैं जो नेशनल इंटरेस्ट के हैं, ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है बच्चों, हमें चाहिए कि पूरे देश में इन टॉपिक्स पे एक ही तरीके के लॉ बने रहें, यानी यूनिफॉर्म लॉ होने चाहिए। सी आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है बच्चों हमारा, constitution of India originally provided, जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसने ओरिजिनली टू टीयर सिस्टम बताए थे गवर्नमेंट के, ठीक है, तो two tier system of government. जो थर्ड टीयर था उसको बाद में नाइनटीन सिक्सटी नाइन में सेकेंड अक्टूबर को जोड़ा गया। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है बच्चों, availability of precipitation during winters helps in growth of, बच्चों जो ठंडों के समय पे बारिश होती है जनवरी की शुरुआत में, वो राबी क्रॉप्स को उगाने में बहुत मदद करती है, तो सी आंसर हो जाएगा राबी क्रॉप्स।
ट्वेंटी फिफ्थ देखिए बच्चों सेक्शन ए कंप्लीट हो गया। आप लोगों से आ, मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे को थोड़े सब्सक्राइबर्स बढ़वाने में हेल्प कीजिए। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को भी लास्ट मिनट बेनिफिट मिल सके, वो लोग भी पेपर जाने से पहले अपने आप को एक बार लास्ट टाइम इवेल्युएट असेस करके देख सके और कुछ अगर छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो वो समझ पाएँगे तो उनको भी बेनिफिट मिलेगा बोर्ड एग्जाम में। सेक्शन नंबर बी की तरफ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है। दो स्टेटमेंट दे रखे हैं असर्शन रीजनिंग के बच्चों। असर्शन कह रहा है कि क्लर्जीमैन थे जो पोलैंड के, वो लैंग्वेज को अपने वेपन की तरह यूज करते थे। बच्चों बिल्कुल सही बात है, क्योंकि रशिया ने उन्हें दबा रखा था, तो जो वो लोग पॉलिश भाषा बोला करते थे जिसको एक तरीके से विरोध का सिंबल माना गया। तो यही रीजनिंग दे रखा है, यानी असर्शन और रीजनिंग दोनों बिल्कुल करेक्ट है और करेक्ट ही एक्सप्लेनेशन है, इसका मतलब आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है कि इनमें से कौन सा कंट्री है जिसके सबसे ज्यादा मेंबर्स हैं वो एवरेज इनकम के बराबर है। इसकी एवरेज इनकम 4000 समथिंग, यहाँ पर एक भी नहीं है 4000 के पास में। 1680, 1680 के पास में सिर्फ एक है। ठीक है, लगभग लगभग दूसरा भी ये, ये भी वन फोर डबल जीरो भी इसके आसपास में ही है। तो बी में दो हो गए। सी में 15,000 के आसपास में, 15,000 के आसपास में एक भी नहीं है। 7500 के आसपास में 9000 है, बाकी कोई भी नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से सबसे ज्यादा हो गए कंट्री बी में जो मेंबर्स हैं वो एवरेज इनकम के लगभग बराबर, मतलब दो मेंबर्स हैं जो सबसे ज्यादा हो गए जो एवरेज इनकम के आसपास में है। क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ जाते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर 27 असर्शन रीजनिंग है। कह रहा है एलुवियल सॉइल फर्टाइल है। फिर कह रहा है इसमें इनएडिक्वेट मात्रा में पोटेश, फॉस्फोरिक और लाइम होता है। इनएडिक्वेट नहीं, एडिक्वेट मात्रा में होता है, यानी बहुत ज्यादा मात्रा में, तभी तो फर्टाइल है। तो इसका ए तो करेक्ट है लेकिन आर फॉल्स है, तो C answer. Question number 28 की तरफ जाते हैं। हमें कह रहा है कि इसमें से सबसे अप्रोप्रिएट ऑप्शन चुनना है कि इंडिया में फर्स्ट और मेजर टेस्ट था डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का, वो क्या था। हमारे देश में बच्चों जो फर्स्ट डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का जो टेस्ट किया गया वो 1953 में स्टेट्स को लैंग्वेज के बेसिस पर बांटकर किया गया, यानी स्टेट्स को उनकी उन, वहां पे बोले जाने वाली भाषा के बेसिस पे बनाया जाएगा, जिसमें सबसे फर्स्ट स्टेट था आंध्र प्रदेश। ठीक है, तो इस बेसिस पर हो गया हमारा, अ, B answer, creation of linguistic states. Twenty ninth question पे जाते हैं कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। इंडियन फार्मर्स हैं वो अपने प्रोडक्शन को हर ईयर <clears throat> 20% बढ़ाते हैं, ऐसा कुछ कंफर्म नहीं है। ठीक है, तो ए नहीं लग रहा। There is an immense pressure of agriculture land in India because its availability is very limited quantity. हाँ देखिए, एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर प्रेशर बहुत ज़्यादा है क्योंकि उसकी क्वांटिटी काफ़ी लिमिटेड है, यही आंसर थोड़ा सा ज़्यादा सूटेबल लग रहा है। फिर कह रहा है इंडियन फार्मर्स हैं जो डाइवर्सिफाई कर रखा है उन्होंने क्रॉपिंग पैटर्न को, वो सीरियल से निकालकर हाई वैल्यू क्रॉप्स की तरफ जा रहे हैं। ठीक है, ये भी ठीक ठीक है। और Indian farmers need new technology control wells to save the dying agriculture sector of the country, कि इंडियन फार्मर्स को नई टेक्नोलॉजी की जरूरत है।
जो जिसमें कंट्रोल्ड वेल्स चाहिए, कुएँ वगैरह कंट्रोल हो सकें ताकि वो मरते हुए एग्रीकल्चर सेक्टर को बचा सकें। ऐसा कुछ नहीं लग रहा, बी ऑप्शन ज़्यादा अप्रोप्रिएट लग रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं कि ये स्टेटमेंट किसने बोला कि जब यूरोप <clears throat> में फ्रांस छींकता है तो पूरे यूरोप को खांसी जुकाम हो जाता है। मैंने अपने लास्ट sample paper में ये समझाया था बच्चों, ड्यूक मेटरनिच, ठीक है, ड्यूक मेटरनिच ने ये वाली बात बोली थी। ड्यूक मेटरनिच ने किसी एक व्यक्ति के बारे में और कुछ भी बोला था, वो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना होगा कि ड्यूक मेटरनिच ने किसी एक व्यक्ति के बारे में कुछ और भी बोला था, वो सेंटेंस क्या था और वो व्यक्ति कौन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 31 है। 2018 में इंडिया का एच डी आई रैंक 130 था। नेक्स्ट क्वेश्चन 32, सॉइल में कह रहा है forest soil, loamy and silty area. Forest soil कहाँ मिलेगी? माउंटेन्स पर और फॉरेस्ट में। ह्यूमस कंटेंट इसमें कम होता है, ठीक है। तो इसके ऑप्शंस पे देखते हैं, इसके ऑप्शंस के बेसिस पर लगाएँगे हम तो hills and mountains D option पे आ रहा है और लो कंटेंट है। फिर कह रहा है कि श्रीलंका का स्टेट रिलीजन बुद्धिज्म था, ठीक है, 1956 बुद्धिज्म को उन्होंने अपना मेन रिलीजन बनाया, मेजोरिटेरियनिज्म सरकार बनाई और इन्होंने सिंहालास को प्रमोट करा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें कौन सा करेक्टली मैच्ड है? स्टेट में गवर्नर रूल करता है, ये बिल्कुल करेक्टली मैच्ड है भैया। ग्राम पंचायत में मेयर नहीं, गलत हो गया। यूनियन ऑफ इंडिया में प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, ये भी गलत हो गया, प्रेसिडेंट होना चाहिए। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का सरपंच, ये भी गलत हो गया, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग सिर्फ ए आंसर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। इनमें से लेटराइट सॉइल में ह्यूमस कंटेंट कम होता है, ऐसा क्यों होता है? बच्चों लेटराइट सॉइल वहां पाई जाती है जहां बारिश बहुत ज्यादा होने की वजह से ऊपर की पूरी लेयर लीच हो जाए, ठीक है, तो नीचे की लेस ह्यूमस कंटेंट वाली लेयर ऊपर आ जाती है, उसे लेटराइट बोलते हैं। उसके ऊपर कोई फॉरेस्ट, कोई वेजिटेशन नहीं होता, इसलिए ह्यूमस कंटेंट कम होता है। इस अकॉर्डिंग बच्चों सी आंसर हो जाएगा कि फॉरेस्ट और वेजिटेशन नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन पिक्चर आइडेंटिफिकेशन की है बच्चों। पिक्चर आइडेंटिफिकेशन में एक ये दे रखा है हमें कुछ एक ट्री जैसा, ठीक है, हमें एक ट्री जैसा दे रखा है। इस ट्री को देखकर हम पहचान पाएंगे ये क्या है। बच्चों ये फ्रांस की जो आर्मी थी, जो दूसरे देशों को ये माना जाता था कि उन्हें मोनार्की से निकलवाने के लिए गई है, ठीक है, तो ट्री ऑफ लिबर्टी है, लिबर्टी आज़ादी को मतलब स्वतंत्रता दिलाने के लिए गई है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ आप लोगों को बताना है ये पेंटिंग किसने बनाई थी, कमेंट सेक्शन में बताइएगा, जिसने भी बताया मैं उसके कमेंट को पिन कर दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ आप लोगों से एक और चीज़ मुझे आप लोगों को बतानी है, अगर मेरे 1000 सब्सक्राइबर्स हो जाते हैं बिफोर जनवरी तो मैं टर्म 2 के चैप्टर्स का एक्सप्लेनेशन भी आपको अपने चैनल पे प्रोवाइड करवाऊंगा।
थर्टी सेवन इसलिए बच्चों अगर जो भी बच्चा सोशल पढ़ना चाहता है ऑनलाइन फ्री ऑफ कॉस्ट में, ठीक है, तो बस प्लीज इतना करिएगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दूसरों को भी बोलिए सब्सक्राइब करने के लिए। कहते हैं India begins its journey as a democracy, बिल्कुल ठीक, 1950 में हुआ था। करेक्ट सीक्वेंस बताना है हमें। सेंट्रल गवर्नमेंट एग्री हो गई इंग्लिश को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाने के लिए, ठीक है। लिंग्विस्टिक स्टेट बनाए गए 1953 से। रीजनल पॉलिटिक्स थी, उसने रोज हुआ और कोलिशन सरकार बनी है तो उसके बाद हुआ, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग हम देखते हैं सबसे पहले 1 then 3 then 2 then 4, 1 3 2 and 4, तो डी आंसर हो जाएगा बच्चों इस अकॉर्डिंग। थर्टी एट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, एजुकेशन। इसके लिए मैंने आप लोगों को ट्रिक बता रखी है, मेरे चैनल पे जाइए, ट्रिक वाली शॉर्ट रील्स में देखिएगा, आपको शॉर्ट रील्स में वीडियो मिल जाएगी। एजुकेशन बच्चों कॉन्करेंट लिस्ट में आती है क्योंकि इसमें स्टेट और सेंटर दोनों ही रूल्स बनाने का काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और आप आई बटन चेक कर लीजिएगा, आई बटन पर मैं लिंक डाल दूँगा, ठीक है। थर्टी नाइन्थ है, which of the following holds true for the Brundtland commission report 1987। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए थी ब्रंटलैंड, तो ये आंसर हो जाएगा डायरेक्ट। फोर्टियथ क्वेश्चन है कि हायर नेशनल इनकम किसी भी देश की ग्रोथ को दिखाते हैं, क्यों? क्योंकि जितनी ज्यादा इनकम होगी उस देश में फैसिलिटीज उतनी ज्यादा होंगी। सी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें करेक्ट सीक्वेंस बताना है। तो सिविल कोड आया था nineteen zero, uh, seven, eighteen zero four में, सॉरी, एटीन जीरो फोर में। ग्रीक का स्ट्रगल शुरू हुआ 1821 में। गिउसेप्पे माज़िनी पैदा हुआ 1807 में। फॉल ऑफ नेपोलियन हुआ 1815 में। तो इसका करेक्ट सीक्वेंस आपको खुद से लगा लेना है, ठीक है। मैंने आपको सारे ईयर्स बता दिए हैं, आपको सिर्फ इनका करेक्ट ईयर बताना है, करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो कि कम्युनिटी गवर्नमेंट बेल्जियम को लेकर करेक्ट है। तो यहाँ पर क्या था, यहाँ पर जो पावर थी वो दोनों ही उनके बीच में बांट दी गई थी, फ्रेंच और डच बोलने वालों के बीच में। तो power is share different social groups. Forty three question की तरफ जाते हैं। ये भी हमारे पिक्चर आइडेंटिफिकेशन का है। यहाँ पर देखो केले के पत्ते दिख रहे होंगे आप सबको, बनाना, तो ये बनाना प्लांटेशन का फोटो दे रखा है। क्वेश्चन नंबर 44 हमसे कह रहा है, असर्शन रीजनिंग का क्वेश्चन है, India has the last population of illiterate people in the world. बच्चों गरीबों के मामले में और अनपढ़ों के मामले में, यानी अशिक्षित व्यक्तियों के मामले में हमारा देश नंबर 1 पर आता है। तो असर्शन गलत है, और असर्शन जब भी गलत होगा तो असर्शन इज फॉल्स, वो assertion is false and reasoning is true, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग डी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि, आ, बेल्जियम के, आ, बॉर्डर टच करने वाले कंट्रीज कौन से हैं। इसकी भी मैंने शॉर्ट ट्रिक वीडियो बना रखी है, आप लोग देखिएगा। जीएफ ने लक्स मांगा, जीएफ यानी जर्मनी, फ्रांस, नीदरलैंड और लक्समबर्ग, ए आंसर हो जाएगा।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यंग इटली क्या था? यंग इटली ग्यूसेपी माजिनी ने बनाई हुई एक सीक्रेट सोसाइटी थी, सी आंसर। बच्चों हमारा सेक्शन भी कंप्लीट होता है। आप लोग पेपर में ओएमआर में जब क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कर रहे होंगे तो चॉइसेस का खास तौर पे ध्यान रखिएगा। आप लोगों को बच्चों छोटी-छोटी चीजें मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ क्योंकि आप लोग अब इस वीडियो के बाद जस्ट पेपर देने जाओगे। ठीक है, मैं क-, ट्वेंटी नाइन्थ को ये वीडियो लॉन्च होगी, ट्वेंटी थर्टीएथ को आपका एग्जाम है। तो याद रखिएगा जो जो क्वेश्चन आप चॉइस में छोड़ रहे हो उन क्वेश्चंस के आगे हैश के नीचे वाला जो सर्किल है अनअटेम्प्टेड वाला उसको जरूर फिल कर दीजिएगा। अगर आपने तीनों ही पार्ट को अनफिल छोड़ा, जैसे आपने ओ एम आर, बॉक्स और, अ, हैश टैग वाला तीनों को ही खाली छोड़ दिया, तो ऐसे में क्वेश्चन यू एफ एम यानी चीटिंग में चला जाएगा। इसीलिए बच्चों एक बार बोर्ड में जाने से पहले how to fill O M R, O M R को कैसे भरे, मेरी इस वीडियो को एक बार जरूर देख लीजिएगा, आपके ये वाले डाउट्स भी क्लियर हो जाएँगे। सेक्शन नंबर सी की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। हमें यहाँ पर दे रखा है कि do all these persons have the same notion of development of progress, है ना, most likely not. Each one of them seeks different things, they seek things that are more, more important of them, example that which the can fulfil their aspiration और desire. In fact at times two person और ग्रुप्स ऑफ पर्सन्स may seek things. अच्छा बच्चों उसके लिए दे रखा है डेवलपमेंटल गोल्स वगैरह के बारे में दे रखा है। आगे दे रखा है girls expect as much freedom and opportunity as her brother and that he also shares in the household work. Question पढ़ते हैं, सीधे नॉलेज से लगाएँगे। ये जो स्टेटमेंट है इनके अकॉर्डिंग कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है। People may have similar and contradictory developmental goals, बिल्कुल सही बात है, लोगों के एक जैसे और कॉन्ट्राडिक्टरी एक दूसरे के विरोध वाले भी गोल्स डेवलपमेंटल गोल्स हो सकते हैं, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। फोर्टी एट्थ क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से जो लोग हैं वो किस रीजन से टू सीक समथिंग, कुछ चाह रहे हैं, तो बच्चों वो तभी पॉसिबल है जब वो चीज अवेलेबल होनी चाहिए। ठीक है, इट शुड बी अवेलेबल, उसकी अवेलेबिलिटी होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि ब्रदर के केस में इनमें से कौन से डेवलपमेंटल गोल है। बच्चों इन रेफरेंस टू सिस्टर बोल रखा है, ठीक है, याद रखिएगा सिस्टर के रेफरेंस में कि वो जो भाई है वो घर के काम करे अपनी बहन के साथ में, इवन वो अगर सो रहा है तो उसकी सिस्टर काम करे। क्यों? क्योंकि सिस्टर्स को फिर क्या होगा, इक्वलिटी मिलेगी, अपॉर्चुनिटी मिलेगी जॉब करने की। तो ए और बी दोनों करेक्ट हो रहा है, इसका मतलब बोथ ए एंड बी। यहाँ पर भी मैंने तुक्का एंड टिप्स वाली वीडियोस में समझा दिया था कि किस तरीके से हम क्वेश्चन का तुक्का लगा सकते हैं अगर हमें नहीं भी आता तब भी। तो आप लोग जाने से पहले कि अगर आपको सपोज करिए 48 क्वेश्चन आ रहे हैं और 2 क्वेश्चन नहीं आ रहे, ऐसे में कैसे तुक्का लगाया जाए, किस तरीके से ट्रिक से हम तुक्के को अपनी प्रोबेबिलिटी को करेक्ट कर सकते हैं, उसके लिए भी वीडियो मैं बना चुका हूँ, उसको भी मैं लास्ट में दे दूँगा, आप प्लीज उस वीडियो को देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि इनमें से कौन सा डेवलपमेंटल गोल नहीं हो सकता। बच्चों कॉन्जेस्टेड एरिया में रहना किसी का भी डेवलपमेंटल गोल नहीं हो सकता, कोई नहीं चाहता भीड़ भड़ाके में रहना।
ठीक है, फिफ्टी वन क्वेश्चन पर आते हैं, असर्शन रीजनिंग पर। कह रहा है कि कुछ लोग हैं वो सिर्फ और सिर्फ बेटर इनकम के बारे में नहीं सोचते, उनके गोल्स होते हैं सिक्योरिटी, रेस्पेक्ट, है ना, इक्वल ट्रीटमेंट, फ्रीडम वगैरह वगैरह। रीजनिंग कह रही है others don't care about indicators like freedom. कुछ लोग ऐसे होते हैं जो फ्रीडम के बारे में नहीं सोचते, उनके लिए पैसा ही भगवान होता है। तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, लेकिन दोनों का आपस में कोई रिलेशन नहीं है। इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे 52 कह रहा है कि इनमें से, अ, why what make people's dream of a goal, लोग गोल क्यों बनाते हैं ताकि ग्रो कर सके। तो ये आंसर, क्योंकि लोग ग्रो करना चाहते हैं, डेवलप करना चाहते हैं। फिर दे रखा है नेक्स्ट हमें कि from the very beginning the French revolutionaries introduce various measures and practices that could create a sense of collective identity amongst the French people. The ideas of La Patrie, the fatherland and the La Citoyenne, the citizen, emphasis the notion of a, uh, united community enjoying equal rights under a constitution. A new French flag, the tricolor, was chosen to replace the former royal standards. The Estate General was elected by the body of active, uh, citizens वगैरह। मतलब फ्रेंच रेवोल्यूशन के बारे में पूरा बेसिकली है, हम अपनी नॉलेज से ही क्वेश्चंस लगाने का ट्राई करते हैं। क्वेश्चन नंबर 53 हमसे कह रहा है कि choose the correct statement from French revolution. कह रहा है कि फ्रेंच रेवोल्यूशन के एंड में जो लोग थे, लोगों ने ही देश को बनाया, उसकी डेस्टिनी को शेप करा, बिल्कुल सही। कह रहा है फ्रांस में मोनार्की थी, न्यू रिपब्लिक में क्यून थी। अरे क्यून कहे थी भैया, लोगों ने डेमोक्रेसी लाई। कह रहा है कि सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम फॉर्मुलेट किया गया जिसमें पूरे देश में एक ही जैसे लॉ आई, बिल्कुल सही। कह रहा है कस्टम ड्यूटी और एक्साइज ड्यूटी को डबल कर दिया, क्यों डबल करेंगे भैया, घटाएँगे। तो 1 एंड 3 करेक्ट है, सी आंसर। फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है कि जो फ्रेंच रेवोल्यूशनरीज थे उन्होंने मिशन और डेस्टिनी थी फ्रेंच नेशन की, वो क्या थी। ठीक है, देखते हैं ताकि क्या कर सकें वो जितनी भी डेमोक्रेसी मोनार्कीज हैं, to convert democracies to monarchy नहीं, टू विन ओवर इटली बिल्कुल गलत, to propagate the ideas of monarchy बिल्कुल गलत, टू कन्वर्ट डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी को मोनार्की नहीं, मोनार्की को डेमोक्रेसी में, यानी to liberate Europe from despotism, despotism मतलब राजशाही से निकालना है। तो यही इनका मेन, अ, फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद यही इनका मेन मोटिव हुआ करता था। फिफ्टी फिफ्थ क्वेश्चन पे जाते हैं। आइडेंटिफाई करना है हमें इनमें से कौन सा पॉलिटिकल और कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज नहीं है जो फ्रेंच रेवोल्यूशन में आया। ठीक है, देखते हैं जो नहीं है। एब्सोल्यूट मोनार्की खत्म कर दी गई, बिल्कुल सही बात। ट्रांसफर कर दी पावर फ्रेंच सिटीजन्स तक, बिल्कुल सही बात। इसमें क्या करा गया, कॉन्स्टिट्यूशन को, अ, बना, एक देश बनाया गया और उसकी, अ, डेस्टिनी को शेप करा लोगों के द्वारा, बिल्कुल सही बात। जर्मन को नेशनल लैंग्वेज बना देंगे फ्रांस की, फ्रांस देश है तो फ्रेंच भाषा बनाएँगे, जर्मन क्यों बनाएँगे, जर्मनी क्यों नहीं चाहिए, तो ये गलत है स्टेटमेंट। फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन कह रहा है कि before the French revolution which of the following types of government was functioning in France. France में रेवोल्यूशन से पहले मोनार्की थी, ए, अ, डी आंसर हो जाएगा। फिफ्टी सेवेंथ कह रहा है कि एस्टेट जनरल को कौन इलेक्ट करता है, कौन करता है, एक्टिव सिटीजन्स करते हैं। तो the active citizens of France with suffrage, suffrage मतलब होता है वोट देने का अधिकार।
क्वेश्चन नंबर 58 पे जाते हैं बच्चों। Why did French revolutionaries introduce centralisation through the administrative systems? Administrative system में सेंट्रलाइजेशन क्यों लेकर आए? यूनिफॉर्म लॉ लागू किया जा सके ताकि लोगों को ऑब्लिगेट लगे। अरे बिल्कुल गलत भैया। It was done to introduce uniform law, measures, हाँ ठीक है, ताकि यूनिफॉर्म लॉ आए, मेजर आए, वैल्यूज आ जाएं। Among the rules to evoke a sense of nation, हाँ नेशनलिज्म की भावनाओं को बढ़ाने के लिए, बिल्कुल सही बात है, बी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट होगा। कह रहा है पुलिस सिस्टम के लिए गलत, न्यू फ्लैग लाने के लिए गलत, ठीक है, ताकि लोगों में भावना आ जाए नेशनलिज्म की। सेक्शन नंबर डी की तरफ बढ़ते हैं बच्चों, लास्ट सेक्शन है मैप वाला। मैप सेक्शन को करने से पहले, क्वेश्चंस को रीड करने से पहले आप मैप में आइएगा, मैप में पॉइंट्स को देखिएगा कि एक पॉइंट दे रखा है हमें ये उत्तराखंड में और एक पॉइंट हमें दे रखा है महाराष्ट्र स्टेट में। ये दो काम की चीजें जिन्हें आप हमेशा ध्यान दीजिएगा। कह रहा है कि ये डैम है ए पॉइंट, ए पॉइंट डैम है उत्तराखंड में, जो डैम है उसका नाम है टेहरी, ठीक है, टेहरी डैम है जो कि भागीरथी नदी के ऊपर है। सिक्सटीएथ कह रहा है कि बी मार्क है जहां कॉटन प्रोड्यूस होने वाला मेजर स्टेट है, कौन सा स्टेट है भैया? महाराष्ट्र, हमने देखते ही पहचाना था। इस तरीके से बच्चों आप अपने सारे क्वेश्चंस करेक्ट कर सकते हो। अगर आपको मेरी वीडियो से सीखने को मिला तो आप लोग प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और पेपर में जाने से पहले सभी के लिए एक बार फिर से तहे दिल से ऑल द बेस्ट बच्चों, अच्छे से अच्छा कर कर आना। और मेरी विशेष है, मेरी प्रे है भगवान से कि सभी बच्चे पूरे में से पूरा सॉल्व करें। अगर आपको कहीं पर कोई भी डाउट हो बच्चों, मैं फिर से बोल रहा हूँ, कॉपी में कुछ भी गलत करने से पहले इन्विजिलेटर से एक बार पूछ लीजिएगा। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा पैटर्न कैसे फिल करना है, आप मेरी वीडियोस देख लीजिए ओएमआर फिल करने वाली। अगर आपको तब भी समझ में नहीं आ रहा, आप पेपर में देखो एग्जामिनेशन हॉल का प्रेशर होता है, वहाँ पर अच्छे अच्छे बच्चे चीज़ें भूल जाते हैं, तो इसलिए बच्चों अगर वहाँ कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो वहाँ इन्विजिलेटर सर से पूछिएगा, लेकिन कुछ भी गलत मत कीजिएगा, ठीक है। All the best all of you बच्चों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पार्ट में।